Hello friends, welcome back. इस वीडियो में हम statistics चैप्टर की एक्सरसाइज 6.5 सॉल्व करने वाले हैं। सो, वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe to our channel and press the bell icon for the latest update. तो चलिए शुरू करते हैं। सो, एक्सरसाइज 6.5 उसमें हमें क्या करना है, उसमें हमें frequency polygon हमें बनाना है, ठीक है। जैसे कि हमने प्रीवियस एक्सरसाइज या प्रीवियस वीडियो में हमने क्या देखे थे, हमने देखे थे हिस्टोग्राम, यानी कि हिस्टोग्राम का यूज़ करके हम किस तरह से डाटा को रिप्रेजेंट कर सकते थे। उसी तरह से अब यहाँ पे हमें बताना है कि हम frequency polygon का यूज़ करके किस तरह से हम डेटा को रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि हमने ये जो क्वेश्चन है हमारा प्रीवियस एक्सरसाइज का क्वेश्चन है जिसमें हमने हिस्टोग्राम का यूज़ करके डेटा को रिप्रेजेंट किया था, बट इस एक्सरसाइज में हमें क्या करना है, हमें frequency polygon का यूज़ करना है। अब frequency polygon क्या है, एक तरह से देखो इसी के हिसाब में आती है हिस्टोग्राम में, बस इसमें क्या होते हैं जो हमने रेक्टेंगल फॉर्म किए उसमें रेक्टेंगल नहीं होते, ठीक है। तो हमें क्या करना चाहिए, हमें क्या क्या करना पड़ता है उसमें फ्रीक्वेंसी और क्लास तो वही होती है, ठीक है। हम चाहे तो क्लास को चेंज भी कर सकते हैं, लेकिन वही लिखेंगे तो भी सही रहेगा। तो जैसे कि हमने यहाँ पे जो रेक्टेंगल बनाया है, ठीक है ना, हमें रेक्टेंगल नहीं बनाना है, बस हमें पॉइंट लिखना है। अब जैसे कि ये क्लास है हमारी 10 से 15, 15 से 20, 20 से 25, 25 से 30। जैसे कि यहाँ पे हम क्लास लिख देता हूँ मैं, इन्वेस्टमेंट है, ठीक है। इन्वेस्टमेंट की क्लास हमें क्वेश्चन में गिवन थी 10 से 15, 15 से 20, 20 से 25, 25 से 30, 30 से 35, ठीक है, यहीं तक ही थी। अब देखो क्या था, 5 से 10 से 15 कितना था, 30 था। ये फ्रीक्वेंसी है यहाँ पे, मतलब जो भी है नंबर ऑफ फैमिलीज है, ओके। 30 था एंड then 50 था, देन 60, देन 55, ठीक है, लास्ट में था 15। तो ये हमें टेबल देकर था, हमने इस तरह से हिस्टोग्राम क्रिएट किया था। सेम हमें टेबल देके रहेगा, हमें frequency polygon हमें बनाना होगा। तो उसमें क्या करते हैं हम, हम जो रेक्टेंगल बनाते हैं ना, रेक्टेंगल नहीं बनाते, हम सिर्फ पॉइंट लिखते हैं। अब देखो 10 से 15 तक कितना है, 30 है, तो हम क्या करेंगे 10 और 15 के बीच में यहाँ पे हम इस तरह से पॉइंट बनाएंगे, ठीक है। अब ये हिस्टोग्राम बन के तो इसमें से आपको और भी ईजिली समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो ये एक पॉइंट बनाना है हमें यहाँ पे। देन 15 से 20 पे 50 है, तो 15 से 20 से में 15 से 20 के बीच में हमें पॉइंट लेना है 50 पे, सिर्फ पॉइंट, ठीक है, और कुछ भी नहीं।
फिर 20 से 25 पे है 60, तो 20 और 25 के बीच में हमें पॉइंट लेना है 60 पे, ठीक है, इस तरह से। फिर बाद में 25 और 30 उसके बीच में कितना है 55 है, तो 25 और 30 के बीच में हमें 55 पे पॉइंट लेना है इस तरह से। देन लास्ट में 30 से 35 के बीच में कितना है 15 है, तो 15 पे इस तरह से हमें पॉइंट लेना है, ठीक है। जैसे कि आप हिस्टो, हिस्टोग्राम देख रहे हैं, हमने रेक्टेंगल बना रहे थे दोनों को मिला के, 15 से 10 से 15, 15 से 20, दोनों को मिला के हम रेक्टेंगल बना रहे थे। बस हमें यहाँ पे रेक्टेंगल नहीं बनाना है, बस उनके बीच में हमें पॉइंट लेना है इस तरह से, ठीक है। अब क्या करना है, पॉइंट को हमें 0 से शुरू करना होता है और 0 पे ख़त्म करना होता है, ठीक है। तो क्या करेंगे, अब 10 से 15 से पहले कोई भी नंबर देखेंगे तो, तो 10 से 15 से पहले क्या है 5 और 10 है, तो इसके बीच में हम एक पॉइंट ले लेंगे एक्स एक्सिस के ऊपर, और लास्ट में 35 पे ख़त्म हो गया तो 35 से 40 के बीच में हम एक पॉइंट ले लेंगे एक्स एक्सिस पर, ठीक है। और अब हमें क्या करना है, हमें बस इन पॉइंट्स को स्केल का यूज़ करके मिला देना है, ठीक है, बस इस तरह से। और सेम हमें यहाँ पे स्केल भी लिखना है अगर ज़रूरत है तो, ज़रूरत तो रहती है, ठीक है। तो इस तरह से हमें क्या करना है, हमें frequency polygon बनाना है, ठीक है। क्वेश्चन बहुत ही ईजी है, बस ये रेक्टेंगल ना बनाते हुए बस हमें उनके बीच में पॉइंट लेना है और लाइन ड्रॉ करनी है इस तरह से। शुरुआत में एक पॉइंट हम जीरो एक्स एक्सिस पे लेंगे और लास्ट में हम एक पॉइंट एक्स एक्सिस पे लेके उन दोनों को मिला देंगे, ठीक है। ये था हमारा frequency polygon, जिस तरह से हमें बनाना है। आप ये हिस्टोग्राम नहीं बनाना, बनाएंगे तो गलत नहीं होगा, बस हमारा टाइम पास होगा और कुछ भी नहीं। और जो दूसरा जो मेथड होता है बनाने का क्या है, हमने यहाँ पे क्लास का यूज़ किया डायरेक्ट, यहाँ पे देखो हमने सिर्फ डायरेक्ट जो क्लास गिवन थी वही क्लास हमने यहाँ पे लिखा है, ठीक है। दूसरा क्या मेथड होता है, क्लास की जगह पे हम क्लास मार्क ले सकते हैं। जैसे कि हमने प्रीवियस में मीन Median Mode में क्ला, क्लास मार्क देखा था, एक्स आई, जिससे हम उसे डिनोट करते हैं। क्लास मार्क क्या होता है, इनके बीच का नंबर होता है। तो 10 और 15 के बीच में कौन सा नंबर आता है, 12.5। नहीं समझ रहे तो आप क्या कर सकते हैं, दोनों को मिला के 2 से डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। देन 17.5, 22.5, 27.5, 30, सॉरी हाँ 32.5। ये हो गया पहला मेथड। दूसरा मेथड क्या है, सेम रहता है वाई एक्सिस, बस एक्स एक्सिस पे जो हमने क्लास लिखा था ना वो हम क्लास नहीं लिखते, हम क्या लेते हैं, क्लास मार्क हम लिखते हैं, ठीक है। तो सीधा सीधा इसी तरह से हमें बीच में पॉइंट देने की जरूरत नहीं पड़ती थी, हम इसी पॉइंट के ऊपर दे देते थे। अगर आप यहाँ, यहाँ देखोगे, ठीक है, तो जो पॉइंट एक्चुअल में हमने कहा दिया है 10 और 15 के बीच में दिया है, और 10 और 15 के बीच में कौन सा नंबर आता है, 12.5, ठीक है। अब 10 और 15 लिख के बीच में पॉइंट दो या डायरेक्ट यहाँ पे 12.5 लिख के उसके ऊपर पॉइंट दो, एक ही बात है, ठीक है ना, कोई डिफरेंस बात नहीं है। तो आप चाहे क्लास लिखो या फिर आप उसका क्लास मार्क लिखो। अगर हम क्लास मार्क लिखते हैं तो यहाँ पे आता था 12.5 लेते थे हम, यहाँ पे हम लेते थे 17.5, यहाँ पे हम लेते थे 22.5, यहाँ पे हम लेते थे 27.5। बात देखिए, अगर हम क्लास लेते हैं तो उनके बीच में हमें पॉइंट देना होता है, और हम क्लास मार्क लेते हैं तो उसी के ऊपर हमें पॉइंट देना होता है, ठीक है, सेम ही से, कोई डिफरेंस नहीं। तो इस तरह से हमें क्या करना है, हमें नेक्स्ट जो प्रैक्टिस सेट है 6.5 सॉल्व करना है। Okay, practice set 6.5 question number 1। So question हमें गिवन है, observe the following frequency polygon and write the answer of the following question below it. Okay, तो जो टेक्स्टबुक में हमें frequency polygon दिखी थी वो मैंने यहाँ पे ड्रॉ किया हूँ, एंड वहाँ पे एक मिस्टेक थी, ठीक है। मिस्टेक क्या थी, जो स्केल लिया था एक्स एक्सिस पे 1 centimetre is equal to 2 marks है, ठीक है, लेकिन एक्चुअल में हम देख रहे हैं कि जो एक्स एक्सिस पे कितने कितने डिफरेंस है, 10-10 मार्क का डिफरेंस है। तो हम यहाँ क्या लेंगे, 1 centimetre is equal to 10 marks, और वाई एक्सिस पे 1 centimetre is equal to 10 student सही है, तो ये 10 स्टूडेंट, ठीक है। अब हमें इस ग्राफ को देख के क्वेश्चन के आंसर लिखना है। ओके, तो पहला जो क्वेश्चन है, which class has the maximum number of student. अब देखो यहाँ पे हमें क्लास कहाँ से स्टार्ट है वो देख लो पहले। क्लास है ये नहीं है, 30 से 40 स्टार्ट, 30 से स्टार्ट हो रही है, ठीक है। 30 से 40 एक क्लास, 40 से 50 दूसरी क्लास, 50 से 60 तीसरी क्लास, 60 से 70, 70 से 80, 80 से 90, ठीक है, यहाँ तक के ख़त्म हो जा रहा है। तो हमें देखना है कि सबसे ज़्यादा स्टूडेंट किस क्लास में। क्वेश्चन क्या है, which class has the maximum number of student, ठीक है। नंबर ऑफ स्टूडेंट यहाँ पे जो पॉइंट सबसे पीक पर होगा वो रहेगा मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स का, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे जो पीक पर है ये पॉइंट, यहाँ पे कितने स्टूडेंट बता रहा है, 60 स्टूडेंट, बाद में सब उसके नीचे नीचे, ठीक है। यहाँ पे 50 है, यहाँ पे 40 है, यहाँ पे 20 है, यहाँ पे 35 है। तो सबसे ज़्यादा कहाँ पर है, इस वाले पॉइंट पे। अब ये पॉइंट कौन से क्लास में है, ये पॉइंट है 60 और 70 के बीच में, ठीक है। तो हम आंसर में लिखेंगे, पहला क्वेश्चन का जो आंसर है, class 60 to 70 has maximum number of students. Okay, तो इस तरह से हमें सिंपल सा आंसर लिखना था। देन क्वेश्चन नंबर 2, समझ में आ गया ना। Question number 2, write the classes having zero frequency. अब हमें वो क्लास लिखना है जिसमें फ्रीक्वेंसी कितनी है, जीरो है। फ्रीक्वेंसी मतलब यहाँ पे फ्रीक्वेंसी क्या है, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है, ठीक है, वो जीरो है। अब देखो जीरो कहाँ पे दिख रहा है, जीरो मतलब कि एक्स एक्सिस को लगे वाले हैं। तो यहाँ पे देखो ये पॉइंट एक्स एक्सिस को लग कर है और ये पॉइंट एक्स एक्सिस को, एक्स एक्सिस को लगा हुआ है, ठीक है। तो यानी कि जो क्लास कौन सी है, क्लासेस, दो क्लासेस यहाँ पे, इसलिए classes, classes 20 to 30, and last वाली class 90 to 100 have zero frequency. यानी ऐसे कोई भी स्टूडेंट नहीं है जिसने मतलब 30 के नीचे मार्क लाया हो, 20 और 30 के बीच में, और ऐसा एक भी स्टूडेंट नहीं जिसने 90 से ऊपर 100 तक के मार्क लाया हो। ओके, तो ये था दूसरे क्वेश्चन का answer. Then third question given है, what is the class mark of the class having the frequency 50 students. तो हमें क्या करना है, जो क्लास है क्लास का क्लास मार्क लिखना है, ठीक है। कौन से क्लास का, जहाँ पे स्टूडेंट कितने 50 है, तो नंबर ऑफ स्टूडेंट 50 यहाँ पे इस पॉइंट, इस पॉइंट का हमें क्लास मार्क लिखना है। ये जो दिख रहा है आपको ये सब क्या है, पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट्स है। ओके, क्लास मार्क क्या होता है, क्लास के बीच का नंबर होता है। तो 50 कहाँ पे, क्लास 60 और 50 के, सॉरी 50 और 60 के बीच में है, ठीक है। तो इनका बीच का जो नंबर होता है यानी क्लास मार्क होता है, क्या होता है, दोनों को ऐड करो, 2 से डिवाइड कर दो, 110 होता है, 110 को 2 से डिवाइड करने पे 55 मिलता है, ठीक है। और वैसे भी हमें सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं, यहाँ पे जितने भी एक्स कोऑर्डिनेट है ना वो सभी क्लासेस के क्या है, क्लास मार्क्स है। ओके, जैसे यहाँ पे हमें दिख रहा है 55, इसका क्लास मार्क है, ठीक है। तो हमें क्या लिखना है यहाँ पे क्वेश्चन में, क्वेश्चन हमें गिवन है what is the class mark of class having frequency 50। तो हम यहाँ पे लिख देंगे क्लास 50 टू 60, डायरेक्ट भी लिख सकते, पूरा लिखेंगे तो भी चलेगा। हैव फ्रीक्वेंसी 50 स्टूडेंट्स, ये 50 एस एस नहीं है, 50 students and its class mark is 55। Direct भी आप 55 लिख देंगे तो भी चलेगा, इतना लंबा लिखने की जरूरत नहीं है। Then question number 4, question number 4 है write the lower and upper class limit of the class whose class marks is 85। तो क्वेश्चन नंबर 4 क्या लिखना है, जिस क्लास मार्क का जो क्लास मार्क जो 85 है क्वेश्चन में, ठीक है, उसके हमें अपर लिमिट और लोअर लिमिट लिखनी है। तो यहाँ पे देखो क्लास मार्क 85 किसका है, 80 और 90 के बीच में, देखो यहाँ पे 85 गिवन है, 80 और 90 का जो क्लास मार्क है वो 85 है। तो इसके हमें लोअर लिमिट और अपर लिमिट लिखना है। लोअर लिमिट यानी पहला नंबर, अपर लिमिट यानी दूसरा नंबर, यानी कि यहाँ पे जो लोअर लिमिट आएंगी वो आएंगे 80 and upper limit जो रहेंगी वो रहेंगी 90, जिसका क्लास मार्क कितना है 85 है। ओके, देन लास्ट जो क्वेश्चन हमें गिवन है, how many students are in the class 80 to 90। अब यही क्लास है, क्लास 80 टू 90 के बीच में कितने स्टूडेंट हैं, तो कितने स्टूडेंट हैं यहाँ पे ये पॉइंट है 10 और 20 के बीच में, यानी कि कितने 15 स्टूडेंट्स है। ओके, तो हम यहाँ पे लिख देंगे क्वेश्चन नंबर 5 में class 80 90 have 50 students. Okay, so इस तरह से हमें इन सभी क्वेश्चंस के आंसर लिखना था ग्राफ को या frequency polygon को ऑब्जर्व करके। ओके, तो which is our required answer. And हमने इस वीडियो में देखा है कि frequency polygon किस तरह से फॉर्म करते हैं और practice set 6.5 का हमने क्वेश्चन नंबर 1 सॉल्व किया है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 2 और क्वेश्चन नंबर 3 आप इस साइड वाले वीडियो पे टच करके देख सकते हो। ओके, अब आप यहाँ तक पहुँच ही चुके हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और जाने से पहले नीचे दिए हुए आइकॉन पे टच करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.